आज मैंने बनाया है यह मैंने बहुत ही आशान तरीके से बनाया है इसे बनाना बहुत ही आशान है यह मैंने साड़ियों में से चाचा इंची की पट्टियां कट करी है और यह मैंने चैप्टिक इन से बनाया है इसे बनाना बहुत ही आशान है तोकि यह बहुत जल्दी बनके तयार हो जाता है, एक गंटे में आप जितना बड़ा बनाना चाहती हैं, उतना बड़ा जोर्मेट एक सैफ की पिंजे बना सकती हैं, यह मैंने सिर्फ 10 लट में बना के तयार किया है, इतना बड़ा, आप एक गंटे में, आज गंटे में पूरी साड़ी का, यानि दो साड़ी या एक सारी का दोर में बना सकती है तो चलिए इसे बनाना इष्ट्यट करती है आज मैं आपको बना कर दिखाऊंगी जो सारी हमारी प्रेंट होती है याने कमपू चरकी कड़ाई होती है देए तो इस तरीकी से टूबं सिलाईयों से बनाना नहीं आता आता तो है वो कहीं मूटा कहीं पतला हो जाता है स्लाईयों से बनाती है तो अगर आपके पास यह प्रेंट वाली सारी है तो आप इसका सिलाईयों से भी इस्तमाल कर सकती है मगर मैं आपको बताऊंगी कि प्रेंट वाली यानि पंपू तरगी कराई वाली यह सारी की डिजान बूती है सारी पर का टोर्मेट कैसे बनाएंगी देखिए मेरे पास यह सारी है और आपको मैं एक सैप्टी पिंसेज का टोर्मेट बनाके दिखाऊंगी तो इसके लिए मैंने यह देखो इसे हम पहले चाचार इंचे की पट्टियां कट करेंगे ज्यादा लंबी पट्टी नहीं लेए एक साड़ी में से लंबाई की हम कम से कम पट्टियां कट करेंगे देखो ज्यादा पढ़ी नहीं लेंगे यह मैंने छोटी छोटी कर लिये हैं इनने हम हटादे तो देखिए पहले इसमें हम सबसे पहले एक नोगज लगाएंगे देखो एक नोग लगाई है मैंने एक और लगाएंगे इस तरीके के मैंने देखो एक नोज लगा ली है अब हम इधर की साट में अपनी सेप्टी पिन को डालेंगे यह मैंने सेप्टी पिन डाली है अब हम ऐसे देखो इसे हम उपर रखेंगे और इसमें इसे निकालते जाएंगे कम से कम इस तरीके से हमें दस नोज लगानी है देखो एक दो कर्नो कर्णील हरे हम गाएंगे लगा क्लीन है ये तीन ये चार देखो हम लोट लगा रहे हैं ना एक दो तीन और ये चार ऐसे ही दस नौट लगाएंगे पहले उसके बाद में आपको देखिए तो देखिए मैंने ये दस नौट लगा ली है क्या करेंगे जो हमने नौट लगाई है उनकी साइटों में से इस तरीके से निकालते जाएंगे देखो देख वार अब हम दो दूबार निकालेंगे हर एक नौट में से देखो ये दो बार निकाल दिया इस मैंसे अब हम दूसरी में से निकालेंगे इस वार में से दो बार एकी एक वार और ये दो बार देखो इस तरीके से ये गोल आएगा दस वार इस मैंसे निकाली थी ये नौट लगाएंगे अब दो दो बार करके हम इस मैंसे निकालेंगे तो बीस वार यानि बीस नौट लगाली है हमें अब लगा लेते हैं, अभी मैंने आपको चआन लगा कर दिखांँए जैसे एक गएमगर दीफा और फिर नेकालेते हैं। फिरमें आपको दिखाते हैं आप देखिए हमारी यह पट्टी यहां पर खतम हो गई है तो अब धिर से पट्टी लगाएंगे तो उससे पहले क्या करेंगे के मैं पट्टी में हम डubल करेंगे क्यoskी जोड़ी है अब यहां से इसना के प्ताल करेंगे देखो इस तरीचे से इसे ही जवल हम ने इस पट्टी को किया है इसमें भी हम साइब करेंगे देखो यूने निकल लिया अब दोनों को हम इस तरीचे से रख लेंगे इस राइट में हम सैप्टी पिल लगाएंगे देखो फिर इस वारे पट्टी को हम इसमें से निकाल देंगे जो हमने साल किये हैं उसे उपर रख के एक दूसरे के इस तरीके से निकाल देंगे देखो कितनी आसा में से एक दूसरे में अटैश हो जाती है इसे ही करके हमें अपनी सभी पट्टियों को अटैश कहना है और खतम हो जाती है हमारी पट्टी तो ऐसे ही लगानी है देखो इसमें से अब हम निकालेंगे इस वाली मोट मैं से इसमें से मैं डवलवान निकाल दिया है देखो में अच्छी निकाल आ रही है अब ऐसे करके हम ले आएंगे फिर से मैं आपको दिखाऊंगी पहले थूड़ा सा बना लेती हूँ तो देखिए कितना सुनर सा डोमेट बनके आ रहा है और दोनों तरफ से एक जैसा है आपकी दर्फ से भी इसे इसमाल कर सकती है अब मैं आप इस वाली साड़ी को लगा कर दिखा रही है सिर्फ से अपकी पिन को निकाल रहेंगे और सेम मैंने वैसे पहले लगाई की साड़ी आपको लगा कर दिखाई थी वैसे ही लगानी है देखो यहां से पहले से कट करेंगे इस दोनेट में कुछ भी नहीं है आपको दिखा रहे हूँ बस वैसे ही आप अपनी साड़ी रिस्तमाल करें अगर आपके पास साड़ी नहीं ही है तो आप इसमें ब्लेगी पयामी हो या कुर्ती हो याँ आपके पास कोई भी पुराना कप्ड़ा हो यह वाप इस तरीके से इसमाल कर सकती है इसे हम कट लिया इसे मैंने पर से भी कट कर लिया अब दूसरे में तो आप मैंने पहले लगाई थी डवल दवल नौट अब लगाएंगे हम सिंगल दवल दवल नौट लगाई हैं अब मैं आपको सिंगल सिंगल बार लगा कर दिखाऊंगी और सिंगल के बाद दवल लगाएंगे अब शिंगल शिंगल बार लगाएंगे और शिंगल के बाद फिर से जबल लगाएंगे तो एक बार मैं लगा लेती हूँ उसके बाद में आपको फिर से दिखाऊंगी तो देखिए मैंने एक एक नोट इसके चारा तरफ लगा ले हैं देखो आपको दीख रही होगी कितनी अच्छी तरह से यह बन जाता है अब मैं डवल डवल लगाऊंगी यानि एक मैसे हमें कर रहा हुआ कि देखो इसी तरीके से हम इसे काफी बड़ा बना लेते हैं देखो फिस एक ठекव की भीन है ऊसे तुछ इस वीडियो में मैं वस इतना आपको दिखाकर बस इतना ही बड़ा बना देती हूँ अब मैं धाग इस पट्टी को कट कर देती हूँ मैंने इसे नौत लगाकर गडिया है देखो कितना सुन्दर सा प्यारा सा ये डूब में बनके तयार है देखो अगर आपको मेरी वीडियो मतना है तो प्लीज इने वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, दोस्तों से शियर करें तो पिन में लेगिंग नेफ्ट विलीव सा अब्सक्राइब करें बड़्यू